om shanti. आज दिनांक 26 april 2022 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो वरदान दिया, वरदान का मनन कर उसका स्वरूप बनेंगे। बाबा वरदान में बोले, बेहद के संपूर्ण अधिकार के निश्चय और रूहानी नशे में रहने वाले सर्वश्रेष्ठ संपत्तिवान भव। आज बाबा हम बच्चों को सर्वश्रेष्ठ संपत्तिवान भव का वरदान दे रहे हैं। वरदान में बाबा कह रहे हैं, बेहद के संपूर्ण अधिकार के निश्चय और रूहानी नशे में रहने वाले सर्वश्रेष्ठ संपत्तिवान भव। डिटेल में बाबा बोले, वर्तमान समय आप बच्चे ऐसे श्रेष्ठ संपूर्ण अधिकारी बनते हो जो स्वयं अलमाइटी अथॉरिटी के ऊपर आपका अधिकार है। परमात्म अधिकारी बच्चे सर्व संबंधों का और सर्व संपत्ति का अधिकार प्राप्त कर लेते हैं। अर्थात बाबा आते हैं हम बच्चों को इस संगम युग पर ब्राह्मण बनाते हैं और हम ब्राह्मण बच्चे भी उस पिता परमात्मा की श्रीमत पर चल, उस पिता परमात्मा से निस्वार्थ स्नेह कर, उस पिता परमात्मा की सच्ची सच्ची संतान बनकर उसके पूरे पूरे वर्षे के अधिकारी बन जाते हैं। अर्थात बाबा स्वयं हमारा बन जाता है, बाबा की जो प्रॉपर्टी है वह हमारी हो जाती है। तो बाबा कहते ऐसे परमात्मा अधिकारी बच्चे सर्व संबंधों से बाबा को अपना बना लेते हैं और बाबा की जो भी गुण ज्ञान तथा शक्तियां हैं वह स्वयं में धारण कर लेते हैं, अर्थात उनके अधिकारी बन जाते हैं। तो जिस प्रकार हम लौकिक में देखते हैं कोई पिता की संपत्ति होती है, उस पिता के वहाँ कोई संतान होती है, या किसी पिता की संतान नहीं होती, वो किसी बच्चे को एडॉप्ट करता है, तो उस पिता के संपूर्ण वर्षे का अधिकारी वो बच्चा बन जाता है। तो ऐसे ही हम बच्चे पिता परमात्मा निराकार जो बेहद का मालिक है, रचयिता है, सर्वश्रेष्ठ अथॉरिटी है, उस पिता परमात्मा की एडॉप्टेड संतानें हैं। तो हम जितना जितना उस पिता की श्रीमत पर चलते हैं, उस पिता को याद करते हैं, सर्व संबंधों से उस पिता को साथी सहयोगी बना लेते हैं, तो उस पिता से हमें प्राप्तियां भी सर्व प्रकार की होती हैं। तो ऐसे बच्चों को बाबा कहते तुम श्रेष्ठ अधिकारी बच्चे हो जो अलमाइटी अधि अलमाइटी अथॉरिटी पिता परमात्मा पर अधिकार कर लेते हो और उस पिता से सर्व संबंध स्थापित कर उसकी सर्व संपत्ति के मालिक बन जाते हो। तो ऐसे बाबा के हम श्रेष्ठ बच्चे हैं, उस पिता परमात्मा की सर्व संपत्ति के हम अधिकारी हैं। आगे बाबा बोले, इस समय ही बाप द्वारा सर्वश्रेष्ठ संपत्ति भव का वरदान प्राप्त होता है। आपके पास सर्व गुणों की, सर्व शक्तियों की और श्रेष्ठ ज्ञान की अविनाशी संपत्ति है, इसलिए आप जैसा संपत्तिवान कोई नहीं है। तो हम बच्चे ऐसे श्रेष्ठ बच्चे हैं जो अविनाशी संपत्तियों के मालिक बनते हैं और अविनाशी संपत्तियां हैं जो हम आत्मा धारण करती हैं, गुण, ज्ञान तथा पिता परमात्मा की सर्वशक्तियां। तो वे जो शक्तियां हैं, वे जो गुण हैं, वे जो ज्ञान है, वह अविनाशी है। हम इन्हें जितना जितना बांटते हैं उतना उतना बढ़ती जाती हैं। इसलिए बाबा कहते तुम सर्वश्रेष्ठ बच्चे हो, सर्वश्रेष्ठ संपत्तिवान बच्चे हो, क्योंकि तुम्हें इस संगम युग पर ऐसी अथॉरिटी द्वारा संपत्ति प्राप्त होती है जो अविनाशी अखुट 21 जन्मों तक चलती है और पूरे कल्प तुम बच्चों को किसी चीज की अप्राप्ति नहीं रहती। तो बाबा आया, हम बच्चों को अपना बनाया और जो बहिष्त हाथों में लेकर आए उसका मालिक बना दिया। तो उसके लिए बाबा कहते अच्छी रीति गुण ज्ञान तथा शक्तियां धारण करो, सर्व संबंधों से उस पिता परमात्मा को अपना बना लो और उस पिता परमात्मा का जो खजाना है उस खजाने के अधिकारी बन जाओ। अर्थात बाबा के दिल तख्त नसीन बनकर बाबा की सर्व संपत्ति के सर्वश्रेष्ठ संपत्तिवान बन जाओ, क्योंकि इस समय ही स्वयं भगवान भाग्य विधाता आकर हम बच्चों को वरदान देते हैं सर्वश्रेष्ठ संपत्ति भव। तो ऐसी संपत्ति जिसका विनाश नहीं होता, अविनाशी होती है, ऐसी संपत्ति के मालिक हम ब्राह्मण बच्चे बनते हैं, ऐसा कोई नहीं बनता। स्लोगन में बाबा बोले सदा अलर्ट रहो तो अलबेलापन समाप्त हो जाएगा। सदा अलर्ट रहो तो अलबेलापन समाप्त हो जाएगा। अलर्ट अर्थात चौकन्ने रहना, सदा अपनी मन और बुद्धि में अपने लक्ष्य को, अपनी श्रेष्ठता को, अपने गुणों को, अपने ज्ञान को, अपनी शक्तियों को स्मृति में रखो और उनका यूज करो। उनका जितना जितना यूज करेंगे उतने उतने हम अलबेलेपन से मुक्त होते जाएंगे। आज बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो सार सुनाया, सार का मनन करेंगे। बाबा बोले, मीठे बच्चे, ऊंच पद पाना है तो आत्मा में ज्ञान का पेट्रोल भरते जाओ। सवेरे सवेरे उठकर बाप को याद करो, कोई भी उल्टी चलन नहीं चलो। ऊंच पद पाना है तो आत्मा में ज्ञान का पेट्रोल भरते जाओ। सवेरे सवेरे उठकर बाप को याद करो, कोई भी उल्टी चलन नहीं चलो। प्रश्न किया बाबा ने, बाबा हर बच्चे की जन्म पत्री जानते हुए भी सुनाते नहीं हैं, क्यों? बाबा हर बच्चे की जन्म पत्री जानते हुए भी सुनाते नहीं हैं, क्यों? उत्तर में बाबा बोले, क्योंकि बाबा कहते हैं मैं शिक्षक हूं, मेरा काम है तुम बच्चों को शिक्षा देकर सुधारना, बाकी तुम्हारे अंदर क्या है यह मैं सुनाऊंगा नहीं। मैं आया हूं आत्मा को इंजेक्शन लगाने, ना कि शारीरिक बीमारी ठीक करने। अगला प्रश्न किया बाबा ने, तुम बच्चे अभी किस बात से डरते नहीं हो और क्यों? तुम बच्चे अभी किस बात से डरते नहीं हो, क्यों? उत्तर में बाबा बोले, अभी तुम इस पुराने शरीर को छोड़ने से डरते नहीं हो, क्योंकि तुम्हारी बुद्धि में है हम आत्मा अविनाशी हैं। बाकी यह जो पुराना शरीर भल चला जाए, हमें तो वापस घर जाना है। हम अशरीरी आत्मा हैं, बाकी इस शरीर में रहते बाप से ज्ञान अमृत पी रहे हैं। इसलिए बाबा कहते बच्चे सदा जीते रहो, सर्विसेबल बनो तो आयु बढ़ती जाएगी। गीत सुनाया बाबा ने, बचपन के दिन भुलाना देना, आज हंसे कल रुलाना देना। धारणा में बाबा बोले, पहले पॉइंट, मनसा वाचा कर्मणा किसी को कभी दुख नहीं देना है, कर्म भोग से डरना नहीं है, खुशी खुशी पुराना हिसाब किताब चुकतू करना है। मनसा वाचा कर्मणा किसी को कभी दुख नहीं देना है, कभी ए कर्म भोग से डरना नहीं है, खुशी खुशी से पुराना हिसाब किताब चुकतू करना है। दूसरा पॉइंट बाबा बोले, संकल्पों के वश हो, कोई भी कुकर्म नहीं करना है, अच्छे मैनर्स धारण करने हैं, देवता बनने के लिए हर बात इशारे से समझ करनी है।
कहलवाना नहीं है। संकल्पों के वश हो कोई कुकर्म नहीं करना है, अच्छे मैनर्स धारण करने हैं, देवता बनने के लिए हर बात इशारे से समझ करनी है, कहलवाना नहीं है। आज बाबा ने महावाक्य में मातेश्वरी जी के अनमोल महावाक्य रखे, जिसमें मातेश्वरी जी ने अटेंशन खिंचवाया, परमात्मा के बारे में अनेक मनुष्यों की मत का आखिरी फैसला, परमात्मा के बारे में अनेक मनुष्य मत का आखिरी फैसला। मातेश्वरी जी बोली, अभी तो सारी दुनिया जानती है कि परमात्मा एक है, उस ही परमात्मा को कोई शक्ति मानते हैं, कोई कुदरत कहते हैं, मतलब तो कोई ना कोई रूप में जरूर मानते हैं। तो जिस वस्तु को मानते हैं वह कोई वस्तु होगी, तब तो उनके ऊपर नाम पड़े हैं, परंतु उस एक वस्तु के बारे में इस दुनिया में जितने भी मनुष्य हैं उतनी मतें हैं, परंतु चीज फिर भी एक ही है। उसमें मुख्य चार बातें सुनाते हैं। कोई कहता है ईश्वर सर्वत्र है, कोई कहता है ब्रह्म ही सर्वत्र है, कोई कहता है ईश्वर सत्यम माया मिथ्यम, कोई कहता ईश्वर है ही नहीं, कुदरत ही कुदरत है। वो फिर ईश्वर को नहीं मानते। अब यह है इतनी मतें। वो तो समझते हैं जगत प्रकृति है, बाकी कुछ नहीं है। अब देखो, जगत को मानते हैं, परंतु जिस परमात्मा ने जगत रचा उस जगत के मालिक को नहीं जानते, नहीं मानते। दुनिया में जितने अनेक मनुष्य हैं उन्हों की इतनी मतें, आखिरीन भी इन सभी मतों का फैसला स्वयं परमात्मा आकर करता है। इस सारे जगत का निर्णय परमात्मा आकर करता है, अथवा जो सर्वोत्तम शक्तिवान होगा वही अपनी रचना का निर्णय विस्तार पूर्वक समझाएगा। वही हमें रचता का वही हमें रचता का भी परिचय देते हैं और फिर अपनी रचना का भी परिचय देते हैं। अच्छा, ये थे बाबा के महावाक्य, मातेश्वरी जी के अनमोल वचन। ओम शांति।